हेलो दोस्तों, मेरा नाम विजय। दोस्तों, एक अच्छा laptop लेना है अगर आपको, लेकिन बजट थोड़ा सा टाइट निकल के आ रहा है, तो यहाँ पे avita की तरफ से एसेंशियल 14 laptop आ जाता है, जो कि 20,000 के आसपास की प्राइस रेंज में आता है और बहुत ही एक अच्छी price to performance ratio provide kara deta है। इनफैक्ट 20 से 30,000 की रेंज में इसके टक्कर में कोई भी यहाँ पे आपको laptop नहीं मिलने वाला है किसी भी ब्रांड के साथ में। तो बहुत ज़्यादा अच्छे स्पेक्स लगते हैं ऑन पेपर इसके। आगे इस video में जानेंगे और इस avita essential 14 laptop के बारे में, देखते हैं डे टू डे लाइफ में कैसा परफॉर्म कर देता है ये laptop, जिसके लिए video में बिल्कुल एंड तक बने रहेगा। And having said that, let's get started. Box के अंदर दोस्तों दो चीज़ें देखने के लिए मिल जाती है। सबसे पहले तो यहाँ पे इस लिफाफे के अंदर हमारे बॉर्नवीटा भाई पैक्ड हैं, सॉरी avita भाई पैक्ड हैं। उसके बाद यहाँ पे हमें ये चार्जर देखने के लिए मिल जाता है, जो कि एक नॉर्मल 18 वॉट का चार्जर है। ये मेरे को थोड़ा सा स्ट्रेंज लगा बिकॉज इस चैनल पे अभी तक मैंने जितने भी laptop अनबॉक्स करे हैं या तो पैंसठ वॉट की चार्जिंग के साथ में आते हैं, और अगर कोई कम बैटरी कैपेसिटी के साथ में आता है तो वो एटलीस्ट 45 के साथ में आता ही है। ये वाला 18 वॉट है सिर्फ, तो देखते हैं कितनी देर में चार्ज करेगा। तो avita Essential 14 यहाँ पे इस लिफाफे के अंदर से हम लोग निकाल लेते हैं और कुछ इस तरह से इसको हटाएंगे तो यहाँ पे avita Essential 14 इस प्ला-, प्लास्टिक रैपिंग के अंदर। और मेरे पास में यहाँ पे वाइट कलर है, काफ़ी अच्छा सा लगता है बिकॉज मैंने कहा ये कुछ यूनिक हो जाएगा, तो मैंने ये वाइट कलर ऑर्डर करा इसका दुबई में। दुबई में ये laptop वैसे मेरे को लगभग 20,000 इंडियन रुपीज़ में पड़ा है। India में यहाँ पे 22-23 के आसपास अवेलेबल है Amazon के ऊपर। लिंक यहाँ पर नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेक कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी डील है। यहाँ पे कीबोर्ड के लिए कुछ प्रोटेक्शन। और बात करते हैं फिर avita Essential 14 के बारे में। तो दोस्तों avita Essential 14 को मैं पिछले कुछ 3 दिनों से यूज़ कर रहा हूँ और अपने यूजेज के बेसिस में सबसे पहले यहाँ पे हम लोग डिज़ाइन के बारे में बात करते हैं। तो सामने की तरफ आपको यहाँ पे लगेगा कि क्लोथिंग वाली डिज़ाइन है, लेकिन एक्चुअल में ये प्लास्टिक है। बहुत सारे यूट्यूबर्स की मैंने वीडियो देखी जो कि बताए थे कि avita Essential 14 ये क्लोथ डिज़ाइन के साथ में आता है, लेकिन एक्चुअल में ये प्लास्टिक है। थोड़ा सा यहाँ पे जो टेक्सचर दे रखा है ना, वो बस यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि क्लोथ है, लेकिन है एक्चुअल में प्लास्टिक। फील भी प्लास्टिक वाली ही आती है, दूर से देखने में लग सकता है कि क्लोथिंग मटेरियल कोई यूज़ हुआ है। अगेन हिंज यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी मेरे को इस laptop की, और इस बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज हुआ मैं जब मैंने इसको एक हाथ से खोलने की कोशिश करी तो बहुत ही ईजिली मैं इसको खोल पाया था, बिकॉज नॉर्मली ये मैकबुक्स में ही हमें नॉर्मल देखने के लिए मिलता है। विंडोज़ वाले जो लैपटॉप्स आते हैं उनकी हिंज इतनी अच्छी होती नहीं है कि एक हाथ से खुल जाए। ये वाला बहुत अच्छा लग रहा है वैसे, एक हाथ से खुल जा रहा है। हिंज की क्वालिटी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। और खोलने के बाद यहाँ पे सामने की तरफ फिर से हमें क्लोथिंग टेक्सचर देखने के लिए मिल जाता है, प्लास्टिक है अगेन। अब यहाँ पे बात करते हैं वेट और थिकनेस की, तो इट्स अ 14 इंच laptop जिसमें यहाँ पे हमें 20 मिलीमीटर की थिकनेस देखने के लिए मिल जाती है और 1.3 ग्राम्स, अ, किलोग्राम्स का वेट हमें देखने के लिए मिल जाता है। तो बहुत ही सही है वेट और डायमेंशन इस laptop के, और बहुत ही कॉम्पैक्ट सा लगता है हाथ में पकड़ने से। पोर्ट्स की अगर बात करें तो लेफ्ट साइड दाएं बाएं कुछ भी नहीं है। यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल जाता है पीछे की साइड में सारे पोर्ट्स यहाँ पे सबसे पहले डीसी इन पोर्ट देखने के लिए मिलता है, उसके बाद एक यूएसबी और एक और यूएसबी जो कि 2.0 को सपोर्ट करते हैं 3.0 को सपोर्ट नहीं करते हैं बिकॉज़ लैपटॉप में हमें Celeron Processor देखने के लिए मिल जाता है। HDMI पोर्ट देखने के लिए मिल जाता है तो मतलब टेलीविजन वगैरह से आप कनेक्ट कर सकते हैं किसी भी एक्सटर्नल मॉनिटर से इस लैपटॉप को। माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट और यहाँ पे गाने सुनने के लिए या फिर कुछ भी सुनने के लिए एक 3.5 मिलीमीटर हेडफोन जैक तो सारे ही ऑलमोस्ट पोर्ट्स अवेलेबल हैं ईथरनेट को छोड़ के इस लैपटॉप में और बहुत ही एक अच्छी सी डिज़ाइन भी देखने के लिए मिल जाती है। डिज़ाइन के मामले में इस लैपटॉप को रेट करना चाहूँगा seven out of ten. Now let's talk about the display. तो दिल से दोस्तों मैं बोलना चाहूँगा कि इस डिस्प्ले के साथ में बहुत अच्छा काम करा avita ने। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे हमें नियरली बेजललेस एक्सपीरियंस देखने के लिए मिल जाता है। तीनों साइड बेजल्स बहुत कम देखने के लिए मिलते हैं, नीचे की साइड यहाँ पे थोड़े से बेजल्स हमें देखने के लिए मिल जाते हैं। कैमरा यहाँ पे नीचे इस साइड लगा हुआ है बिकॉज ऑफ कोर्स यहाँ पे ऊपर की तरफ से ही बेजल बहुत ज़्यादा शॉर्ट कर दिया तो कैमरा यहाँ पे नीचे लगा दिया है। कैमरा ही मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे कि अगर स्ट्रेट रखते हैं हम लोग टेबल में तो किस एंगल से निकल के आता है कैमरा इस लैपटॉप का। बात करते हैं दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी की, तो यहाँ पे हमें एक फुल एच डी 14 इंच की डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाती है। तो इस प्राइस रेंज में फुल एच डी रेजोल्यूशन हमें मिल रहा है, जहाँ पे डे टू डे लाइफ में अगर आप इस लैपटॉप को यूज़ करते हैं तो पिक्सल्स बिल्कुल भी नहीं फटते हैं, बहुत ही क्रिस्प एंड क्लियर सी इमेज क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी हमें नजर आ जाती है और बहुत ही स्मूथ रेजोल्यूशन यहाँ पे provide करा है avita ने। एक चीज़ यहाँ पे लैक कर रही है जो कि है ब्राइटनेस इस लैपटॉप की। तो अगर इंडोर में हम लोग यूज़ करते हैं बहुत ईजिली देख सकते हैं, आउटडोर में करते हैं तो थोड़ी सी डल लगने लग जाती है इसकी डिस्प्ले कभी कभी, though it's a really good quality IPS display and I will rate this display 8 out of 10 considering the price point. अब दोस्तों डिस्प्ले के बेजल्स रिड्यूस करने के लिए कैमरा बॉर्नवीटा भाई साहब ने नीचे शिफ्ट कर दिया, जिसके चलते यहाँ पे कुछ इस तरह का एंगल नजर आता है। और नॉर्मली लैपटॉप में अगर आप देखते हैं तो आपको कुछ ऊपर तर, की तरफ देखने की आदत होती है, यहाँ पे आपको नीचे देखना पड़ेगा, उसमें भी एंगल काफ़ी अजीब सा लगेगा। तो ये एक बहुत ही ऑनेस्ट ओपिनियन है मेरी तरफ से कि कैमरा एंगल बिल्कुल बिगड़ चुका है यहाँ पे, तो आपको लैपटॉप को कुछ इस तरह होल्ड करना पड़ेगा, आपको अगर अच्छा एंगल चाहिए तो, तो कुछ इस तरह आपको मीटिंग करनी पड़ेगी। तो कैमरा वेबकैम यहाँ पे ज़रूर से कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है। वेबकैम की क्वालिटी के बारे में दोस्तों अगर बात करें तो मैं तो ऑलरेडी तीन दिन से यूज़ कर रहा हूँ, सब कुछ चेक कर चुका हूँ। थोड़ा सा बिलो एवरेज से भी कम वाला ही वेबकैम मान सकते हैं इसको, मतलब बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज्ड वेबकैम है। वैसे हर लैपटॉप में कुछ इस तरह ही का वेबकैम हमें देखने के लिए मिलता है, लेकिन यहाँ पे कलर कुछ ज़्यादा ही फटे हुए से आ रहे हैं और बिल्कुल वाइट बैलेंस अच्छा नहीं है इस वेबकैम का। ऑडियो के साथ अच्छा काम कर रहे हैं। यहाँ पे हमें ये भी माइक्रोफोन देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पे माइक्रोफोन देखने के लिए मिल जाता है, तो काफ़ी अच्छी ऑडियो पिक कर लेता है, मतलब काफ़ी अच्छी नहीं बट प्राइस के हिसाब से अच्छी ऑडियो पिक कर लेता है। अगर हम इसे और भी ब्रांड्स के थर्टी थर्टी फाइव थाउजेंड वाले लैपटॉप के साथ में कंपेयर करते हैं तो सेम वैसी ही ऑडियो क्वालिटी पिक कर लेता है। कैमरा थोड़ा सा वेबकैम कॉम्प्रोमाइज्ड है। तो यहाँ पे मैं इसको रेट करना चाहूँगा सिक्स आउट ऑफ टेन। दोस्तों कीबोर्ड के बारे में बात करते हैं तो मैं टाइपिंग पर्सनली बहुत करता हूँ और मैं बहुत तेज़ टाइपिंग करता हूँ। इस laptop को मैं यूज़ कर रहा हूँ तो यहाँ पे 98% एक्यूरेसी में बोलना चाहूँगा, बिकॉज यहाँ पे जब भी मैं एकदम कभी-कभी ऐसा होता है कि प्रेशर के साथ भी इस कीबोर्ड को प्रेस करता हूँ तो कभी-कभी कीज़, अ, रिस्पॉन्स नहीं करती है, फिर दोबारा प्रेस करना पड़ता है, तो टाइपिंग थोड़ी सी एरर के साथ में आती है, लेकिन अच्छा है बिकॉज नॉर्मली भी हमें थोड़ी बहुत गलतियां देखने के लिए मिल जाती है। कीबोर्ड यहाँ पे टेक्टाइल है बहुत ज़्यादा, ट्रेवल भी यहाँ पे डिसेंट दे रखा है, 1.5 मिलीमीटर का यहाँ पे ट्रेवल दे रखा है। टेक्टाइल बहुत ज़्यादा है और जो आवाज़ आ रही है ना क्लिक के साथ में वो ज़्यादा प्लास्टिक की नहीं आ रही है, तो कीबोर्ड की साउंड प्रोफाइल भी अच्छी है, कीबोर्ड की टेक्टाइलनेस भी अच्छी है और ओवरऑल प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छा कीबोर्ड यहाँ पे यूज़ करा गया है। ट्रैकपैड के बारे में दोस्तों बात करते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट के प्रिसीशन ड्राइवर्स के साथ में तो नहीं आता है, लेकिन ट्रैकपैड भी यहाँ पे मैं कहूँगा कि कभी-कभी इररिस्पॉन्सिव हो जाता है, just like the keyboard. Irresponsive in the sense कि यहाँ पे जैसे ही आप मल्टी फिंगर यूज़ करते हैं, कभी स्क्रॉल कर, करते हैं आप दो फिंगर्स के साथ में, तो कभी चलता है कभी नहीं चलता है, और बहुत ही एक फास्ट रिस्पॉन्स जो आना चाहिए ना वो नहीं आता है इस ट्रैकपैड के साथ में। And this is my honest opinion, keyboard और ट्रैकपैड को कंबाइंड अगर मैं रेट करूं तो 5 आउट ऑफ 10 मैं इसको रेट करना चाहूँगा। जहाँ पे ट्रैक पैड तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, मतलब एक फिंगर के साथ अच्छा है, मल्टी फिंगर गेस्चर्स थोड़े से लैग करते हैं इस ट्रैक पैड के साथ में, कीबोर्ड इज फाइन। तो यहाँ पे 5 out of 10 for the keyboard and track pad with this laptop. Sound दोस्तों अच्छा निकल के आ जाता है इस laptop के साथ में, बहुत ही ज़्यादा लाउड है, बिल्कुल क्लियर आपको सुनाई में आ जाएगा। बेस यहाँ पे इतना ज़्यादा अच्छा नहीं निकल के आ रहा है, और अगर आप कोई भी इस रेंज का laptop परचेस करते हैं ना, इवन 30,000 तक का भी, वहाँ पे भी बेस इतना अच्छा नहीं निकल के आता है। साउंड को आप डिसेंट समझ सकते हैं इस प्राइस रेंज के अकॉर्डिंग अगर हम देखते हैं तो। बात करते हैं दोस्तों परफॉर्मेंस की इस laptop की, तो यहाँ पे Celeron Processor के साथ में आता है, जहाँ पे Celeron N4020 processor देखने के लिए मिल जाता है। इंटेल का सबसे ज़्यादा पॉपुलर Celeron Processor है ये, आता है वन ट्वेंटी एट जी बी की फास्ट SSD storage के साथ में। अब ये चीज़ ना मुझे इस laptop की बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, बिकॉज नॉर्मली क्या होता है, laptop तीस पैंतीस हज़ार के जो ब्रांड्स निकालते हैं ना वो हार्ड ड्राइव के साथ निकालते हैं, जिसकी 2-3 कमियां होती हैं। एक तो 10-15 गुना ज़्यादा स्लो होता है as compare to hard drive, दूसरा laptop का वेट बढ़ाता है, तीसरा यहाँ पे अगर laptop गिरता है तो वो टोटली डैमेज हो जाती है और आपका पूरा डेटा चला जाता है। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छा मूव है कि इस प्राइस रेंज के अंदर आपको SSD डाल के दे रहा है, भले कैपेसिटी कम है, डोंट कंसीडर द कैपेसिटी. यहाँ पे एक सौ अट्ठाईस G B S S D is better than one T B of hard drive. तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा फास्ट चलता है laptop day by day usage के अंदर। अगर आप एक स्टूडेंट हैं, अगर आपका कोई बिजनेस है, आप कोई भी लाउड लाइट यूज़ करते हैं, आप ब्राउज करते हैं एक laptop को, तो डेफिनेटली आप इसको कंसीडर कर सकते हैं विद SSD। बहुत ही ज़्यादा फास्ट चालू हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा फास्ट एप्लीकेशंस को लोड कर देता है, सारी चीज़ें डे टू डे लाइफ में बहुत ही अच्छे चलने वाली है इस laptop के अंदर। एक और फायदा हमें देखने के लिए मिल जाता है यहाँ पे बैटरी लाइफ का SSD के साथ में।
चार जी बी की रैम यहाँ पे हमें बाय द वे देखने के लिए मिल जाती है। तो यहाँ पे बहुत ही एक अच्छा परफॉर्मेंस सेटअप इस laptop ने हमें क्रिएट करके दे दिया है। एंड डेफिनेटली अगर आप जो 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 मैंने यूजेज बोले उसके साथ इस laptop को यूज़ करते हैं, गेमिंग को छोड़ के सारे basic home use, office use, तो डेफिनेटली आप इस laptop को अपने लिए कंसीडर कर सकते हैं। This is the strongest point of this laptop. Price को देखते हुए ये सारी चीज़ें परफॉर्मेंस की देखते हुए तो मैं यहाँ पे इसको रेट करना चाहूँगा eight, nine out of ten, nine out of ten, okay, nine out of ten for the performance दोस्तों इस laptop की। हीटिंग इशू दोस्तों बिल्कुल भी नहीं देखने के लिए मिलता है इस laptop के अंदर, बिकॉज एक SSD भी डली हुई है इस laptop के अंदर और सेलेरॉन ज़्यादा पावर कंजम्पशन भी नहीं करता है। तो यहाँ पे बैटरी लाइफ के बारे में दोस्तों बात करें, मैं इस laptop को बहुत देर से यूज़ कर रहा हूँ, 100% चार्ज कर ला, कर लिया था मैंने लास्ट टाइम इसको 2 घंटे में मेरे ख्याल से 60% बैटरी अभी तक इसकी बची हुई है। Let's check, let's check the accurate figure. यहाँ पे इसकी अभी तक जो बैटरी, अ, बची हुई है ना 2 घंटे की यूजेज के बाद में, वो है इसकी 59%। तो मैंने ऑलमोस्ट सही गैस करा था, 59% बैटरी अभी तक बची हुई है इस laptop की। चार्ज होने में उसको ज़्यादा टाइम लगा जाता है, 3 घंटे के अंदर ही laptop फुल चार्ज हो पाता है। तो थोड़ी सी चार्जिंग स्लो कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन एक बार चार्ज करेंगे 5 घंटे दोस्तों कहीं नहीं गए, नॉर्मल यूजेज में ईजिली लास्ट कर जाएगा 5 घंटे। कोई भी काम करो, भले स्टूडेंट वाला काम करो, वीडियो कॉन्फ्रेंसेस वगैरह, भले आप कंटेंट क्रिएटर हो, भले आप ऑफिस का काम कर रहे हो, तो बैटरी लाइफ के साथ मैं बहुत ज़्यादा इंप्रेस्ड हूँ दोस्तों इस laptop की। बहुत ही एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी package निकाल के दे दिया है हर चीज़ में। और बैटरी लाइफ को मैं यहाँ पे 9 out of 10 again considering the price rate करना चाहूँगा इस laptop के साथ में। तो दोस्तों ये था avita Essential 14 और एक अच्छा प्रोडक्ट है बहुत ही ज़्यादा। अगर आप ब्रांड नहीं देखते हैं, मुझे सर्विस का नहीं पता कैसी सर्विस आपको मिलने वाली है, लेकिन मेरे एक्सपीरियंस से आप यहाँ पे अगर कोई प्रोडक्ट लेते हैं तो बहुत कम चांसेस रहते हैं कि वो ख़राब हो जाए। लेकिन ये laptop अगर आप ऑनलाइन परचेस करते हैं तो डेफिनेटली फ्लिपकार्ट एंड Amazon की रिटर्न पॉलिसीज़ अच्छी रहती हैं, तो आप उसके थ्रू रिटर्न कर सकते हैं डायरेक्टली इस प्रोडक्ट को फ्लिपकार्ट और Amazon को अगर कोई भी इशू आता है तो। लेकिन considering the price point it's a highly recommended product from my end. HP, Dell, Lenovo कोई भी अगर इस टाइप का प्रोडक्ट लेते हैं तो थर्टी थर्टी फाइव थाउजेंड जाता है। यहाँ पे आपको बीस बाईस पच्चीस हज़ार के अंदर सेम चीज़ देखने के लिए मिल रही है, बस यहाँ पे ब्रांड का लोगो अलग है। तो बहुत ही सही चीज़ यहाँ पे मैं कहूँगा इस laptop को, बहुत ही कंप्लीट package है इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस। यहाँ पे कोई भी इशू नहीं आने वाला है, डिस्प्ले, कीबोर्ड का सेट, सारा कुछ बहुत अच्छा है। एक और चीज़ अच्छी मैंने नोटिस करी यहाँ पे कि फ़ैन की नॉइज़ भी नहीं आती है इस laptop में, बहुत ही रेयर फ़ैन की नॉइज़ आती है। तो हर चीज़ यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट देखने के लिए मिल रही है दोस्तों इस laptop के साथ में। परचेस करना चाहते हैं तो नीचे Amazon का लिंक मैं जरूर से दे दूंगा इस laptop का, वहां पे जाके आप देख सकते हैं। टू फिफ्टी सिक्स जी बी वाला वेरिएंट भी एक आता है इस laptop का और एट जी बी रैम के साथ में भी आई गेस आता है। तो सारे लिंक्स मैं नीचे आपके लिए provide करा दूंगा, उसको जरूर से चेक कर सकते हैं। एंड विद दैट सेड, मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई और आप आगे भी इस टाइप की वीडियो देखना चाहते हैं तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा। और हाँ, Instagram पे अभी तक फॉलो नहीं करा है तो जरूर से कर लीजिएगा, बिकॉज आपकी कोई भी क्वेश्चन क्वेरीज हैं मैं उसका Instagram पे बहुत जल्दी रिप्लाई कर देता हूँ। और फिर मैं आपसे मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में।